कर्णी सैना के संस्थापक लोकीनिर सिंग कालवी का सौंबार देराथ हार्ट अटैक की वज़े से निधन हो गया जैपुर इस्थित एसमेस हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने राद करीद दो बजेस के पुस्टी की अंतिम दर्शन के लिए राजपुत सबाभवन जैपुर में उनका पार्थिव शरी रखा जाएगा जानकारी के मताबिक लोकेंदे सिंग कालवी का अंतिम संसकार नागोर जिली में इस्थित उनके पैत्रग गाउं कालवी में आजवा पैर धाई बजे किया जाएगा बताते चले कि कालवी जून 2022 से ब्रेन स्टॉक के चलते अस्पताल में भरती थी और अपना इलाज करवा रहे थी लेकिन सौमबार देर राथ हाट अटक की वज़े से उनका निधन हो गया पिशले करीब डेट रसक से कालवी अपने समाज के मुद्दो को लेकर काफी मुखर थे सरसत वर्षिय कालवी को 12 जून 2022 को ब्रेन स्टॉक के चलते सवाई मांजिंग अस्पताल में भरती करवाया गया था जहां जटिल सर्जरी के बाद करीब 123 दिन अस्पताल में रखा ग पदमावत का विरूत करते वक्त बटूरी थी जब उन्होंने फिल्म के डेरेक्टर संजलीला भनसाली और एक्टरस दिपिका पादुकून को धमकी डेडाली थी लोकिंद्र सिंग कालवी का जन मध्यराजस्थान के नागोर जिली के कालवी गाउं में हुआ था कालवी की पड़ाई अज मेर में पूर्वाज परिवारों के पसंदिद स्कूल मेयो कॉलेज से हुई थी उनकी हिंदी और अंग्रेजी दौनों भाशाओ में अच्छी पकड़ थी इन सब के साथ ही वे बास्केट बॉल के अच्छे खिलाड़ी थी वीरो रिपोर्ट पंजाब केसरी झाल